नमस्कार, तपाहरलाई आजा को सिछेन सिकाई क्रिया कलाप मा स्वाक अच्छ, आजा हामी कच्छ्यान नौ बिशेक गडित पाठ तेर अंतरगर त्रीबुज भणने सिर्षक मा छलफल गड़ना गई रहेका छूं। हामी ले, अगिलो कख्षेमा पनी त्रीबुज का केही विशेष्टा हरुको बारे मां छलफाल गरी शके का छूं। अजा हामी त्रीबुज को समदी बाहु त्रीबुज का गूण हरुको परिछेन गरना गधाईों गई रहेका छों। समधी बाहु त्रिभुज का गुण अरु के की उन्छन, भन्ने विशय माँ चैं छल्फल गर्ना गईरायका चौं। विद्यार्थी भाईवाईनी हरु तपाई हरलाय पक्काई पने जानकारी होनु पर्ष त्रिभुज बने को की हो, त्रिभुज माँ कती ओटा भुजा अरु उन्छन, त्रिभुज माँ कती ओटा कोण हरु उन्छन, पक्काई पने तपाई हरलाय जानकारी छो, ओक्यो एना प्रकार को त्रीभूजो, भूजणु भाएं ना? तप Faz a हर लाई यो जानकारी हुना आवसेक छए की ट्रीभूजवल्याई भूजाक को आधारमा रखोंड को आधारमा बरगी करन गरें को छौशा अगील्यक उक्षयामाँ आम ले चलफल गरें का थी हो बुजा को आधार मा तीन प्रकार को औनी कोड को आधार मा तीन प्रकार को त्रिभूज को बारे मा हामीले अगिलो कक्छे मा छलफल गरे का थियों हो क्यों अइन बन्नुस्त हो ने बुजा को आधार मा क्यों बन्नुस्त हो ने बुजा को आधार मा क्यों बन्नुस्त हो एक सम समग कोड़ी त्रिभुज अने को अतित कोड़ी त्रिभुज अठी कोड़ी त्रिभुज मां भाये कि 3 औत खोड़ी त्रिवज फेतु संबन्दी पनी हामीले छाल्फ गरीशाख्या काच तेसो बाई भाई भाई बहनी हरू यो चित्र हेरे रा तपहले अन्नमान लगानुस्त यो कस्तो प्राकार को त्री भुझो अनमान लावना सकन वाई ना सम बाहू हेर दा सम बाहू ज़स्ते छई तीन ओटा भुजहरू बराबर ज़स्त देखिन छ तरह एदी नापेर हेर ने ओवने नी भाई बैने अरू यो एबी रो यो एसी भुजा चे बराबर छई एसरी दुई ओटा भुजहरू बराबर भईयेको त्री भुज लाई के भनीन छ सम दि बाहू त्री भुज भनीन छ सम दि बाहू त्री भुज का गुण हरू को बारेमा हामिले कच्छे आठमा छलफल गरे का थियो ती गुड हरू मद्दे एउटा याद गरेर भर्नुस्त मलाई सब्बास समधी बाहो त्री बुज का आधार कोड हरू के उन्चन त बराबर उन्चन तेस्ताई गरी भाईबैनी हरू अब एणुस्त यहां अर्कोड चित्र मैले यहां एई चित्र लाई एसरे लेखे अब भाईबैनी हरू एदी यो त्री बुज मा यो आधार कोड र यो आधार कोड बराबर देखायो भने यो त्री बुज कस्त ब्रकार को त्री बुज ता समधि बावु त्रिभूज ने उन्छा। किना बने आधार कोण रू बराबर चा भने ती आधार कोण रू बनावने दुई ओटा रेखा अरू त्रिभूज का भूजा हरू परू के उन्छा न्ता बराबर उन्छा। ये शरी आ मिले 3-भूज समधि बहुँ त्रीभूज का आधार कोण हरू बराबर हुँँछन अन्तेस्ते गट piorई आधार कोण हरू बराबर भयेको 3-भूज समधि बहु त्रीभूज हुँछन भन्य विशयमा पने छलफल गरेका थियो अरको पने आमीले छलफल गरे का थी होनी, अब यहाँ फेरी हेरनुस्त, अरको चित्र, यो चित्र मा तपहले के देखनु उन्छ? यो त्रीभुज कोस्त प्रकार को त्रीभुजो? अनुमान लगा उनुस्त, यहाँ 90 दिग्री को चिन्न पनी दिएको छ, यही एसलाइद लंबा पनी वने रवनिन्छ, और यहाँ दुई ओटा भुजाहरू के छन? बराबर छन, बने एसलाइद प्रकार को त्रीभुज बाहु त्रीभुज वनिन्छ, अब एसलाइद लोस्त, समधी बाहु त्रीभुज उदर एछ, जसको चैए 2 ओटा भुजाहरू बराबर उन्छन, और को चैए 1 कोड 90 दिग्री भाई कन, 2 ओटा भुजा बराबर सन भने तेस्ता त्रीभुज लाई, समकोडी समधी बाहु बिद्ध्यार्थियरू तपाई हरूलाई योपनी जानेकारी छकी समकोणी समधी बाहुत्रीबुज का आधार कोड हरू कती डिग्री उन्चन। याद गरनुस्ता कच्छे आठ मा हामीले छल्फल गरी सकेका छों। पक्कै पनी यहाँ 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 नुस्ता समकोणी समधी बाहुत्रीबुज का आधार कोड हरू 45 डिग्री उन्च बाइबेनी हरू। अब यहाँ यहाँ नुस्ता यह दुई ओटा चित्रमा की देखाऊना खोजी एको छत बन्दा केरी समधी बाहुत्रीबुज का आधार कोड हरू बराबर उन्चन। हामीले चल्फल गरे कच्छे आठमा औरको एदी आधार कोड हरू बराबर उन्चन बने दुई ओटा भुजा आरू पनी के उन्चन ता बराबर उन्चन। तेश्ते गरी शमा कोडी समधी बाहुत्रीबुज का आधार कोड हरू की हुन्चन बराबर उन्चन। S का अर्थ 45, 45 degree हुन्छ, भन्ने बारे मा हमीले छल्फल गरे हूं, तेस्ते गरी एदी आधार कोण हरू बराबर छन मने, समकोणी त्रीबुज मा आधार कोण हरू बराबर छन मने, यो त्रीबुज चाई समकोणी समधी बाहु त्रीबुज हुन्छ, एस अरी भाईबैनी समधी बाहु त्रीबुज दुई प्रकार को उने रहे चा, केके भनेऊ हमीले एउटा समधी बाहु त्रीबुज और को समकोणी समधी बाहु त्रीबुज, ए समधी बाहु त्रीबुज का गुण हरू मद्दे, इगुण हरू को बारे मा हमीले कच्छा आठ माचलफल गरे का थियों वने आजा हामी कछ्या नव मा समधी बाहुत्री भुज को अन्य थब गुण हरुको परिछेन गर्ना गईरा एका छों। विद्धार्थियोरु तपै हरुले यहां एनुस्त पाठ्टे पुस्त क्रियाक लाप एकमा के लेखे को छों। समधी बाहुत्री भुज को सिर्षकोर्ण को अर्धक आधार मा लंब हुन्छ र आधार भुजालाई समधी बाजन गर्छ बनी प्रयोगात्मक परिछेन बाट पुस्टी गर्न होस बने र बने कोछ यहां एनुस्त यहुटा कागज पट्टायरा और कोछें कोर्ण तथा भु बाहुत्री भुज पहिला बनाऊनों परियो कसरी बनाऊने था समधी बाहुत्री भुज आई अब भाईवरेनी हरो एसरी यहुटा आयत आकर कागज लिनोस अथाव एफो साइच पेपर लिनोस अनि यहुटा कुना बाट और को कुना मा एसरी पट्ट्याउनों होस अब भाईवरेनी हरो एसरी फेरी यह बिच्च बड़ा पनी यह पनी चातम आई था अथवा तपयार संगा कहीची सबने कहीची ले काटना पनी शक्नों उन्छ यहाँ एड़नुस अब एसरी प्रकार बाट दुई ओटा त्रीभुज अरु बनियो तपयार को बने की बने बने उनियाई अब विद्यार थेरु तपय हरो ले एसलाई चे अब एउटा कागस मा टासनुस यह एड़नुस तँ एसरी कासनुस है तो गुर्व आमाले दुईता मद्दे को एउटाचे यहाँ टासे कुछु अब एसमा एसरी तपय हरो ले पनी एसला एसरी फोल्ड गरन तो आणि यह ऐसरी फोल्ड गरनुस्त अनि यह फोल्ड गरी रहत यही फोल्ड ग़री को टाओ लाई चे तपय ट्रिज्यारी यह गुर्व लगरने फोल्ड गरी है श्तो देगेगँ च्तो तेव टाओ माँ चे तपय आणि अब शिशा कल लम हरता हरो न लिए शरी घर्को तान्नु भायो तान्नु भायो नियाए अब याए नुस्ता यो त्रीबुज A, B, C रो यो D भायो अब हामिलाए के बने को छा ता वाक्ये मा हेनुस्ता समधी बाहु त्रीबुज को सिर्षकोण को अर्धा आधार मा लंबा उन्छा रा आधार भुजालाए के गर्ष बने को छा समधी बाजन गर्ष बनेको छा त्रीबुजा अब शिर्षकोण बाट यो भुजा रो यो भुजा बराबर्ष यो सिर्षकोण बाट आमिलेसा फोल्ड गरे र हाथा н एको लाइन यहा सम्मा आए लंबग को अर्थ या 90 डिग्री उनु पढ़ छा, छकी छाई ना हेर नुस्त पैरले, एता पटी 90 डिग्री छकी छाई ना हेर नुस्त अनि B देखी D सम्मा को दुरी रा D देखी C सम्मा को दुरी बराबर उन्छा की उदेने हेर नुस्त? नापनो बायो, ला हेर नुस्त? हामरो समधी बाहुत्री बुषको सिर्षकोर को अर्धक आधार मा की उन्छा बनेको छा? लंबा उन्छा बनेको छा, इसरी 90 उन्जार राइचा की ना उदर राइचा? गुरा आमले नापस हेर नुस्त अनित? एसरी हेर दाखेरी यहां बाट, यहां बाट, जेरो बाट, दस, बीस, तीस, चालिस, पचा, साठी, सतरी, असी, नब्वे यहां ठेक के आएपुगे चा? अथ यहां यहनुस्त? ADC बराबर आएगल ADC अथबा ADC अथबा CDA बराबर कती डिगरी भायेता? 90 डिगरी भायों. अन्ति स्तेगरी ADB अथबा BDA बराबर नापस हेरी पनी हामिले एता बड़ गनाउ, एसरी गन्दा खेरी पनी के बायेता? ADBI अगल ADB बराबर पनी के भायेता? 90 डिगरी भायों. एसरी गुरुआ आमाको जस्ते तपै हरुको पनी पक्कै पनी अगल ADB रा एंगल ADC 90 डिगरी आएको उनुपार्षा. यो दुबाई 90 डिगरी एसको आर्था चाहें हामिए एसरी लेखना संक्षां? AD लंबा BC भायों अन्तिस्ते गरी अर्को दुसर बाग केले की बनेको छाता? बन्दा केरी आधार भुजा लाए के गरशा बनेको छा? समदि बाजन गरशा बनेको छा. आधार भुजा बनेको छाई BCO, BCO लाए हाँ बिंदु D माँ द्वीोटा खंड अमा विव्राजन गरेको छा? बनी सके पची अब यो B D संगा D C बराबर हुन्छा की उदैना भनेरा हामीले हेरनु पर्णी हुन्छा अगिले तप हले हेरी सक्णु भाएक हुनु पर्णा अब यह हाई हेरनुस्त यो या B देखी D सम्मा 15 सेंटीमेटर छा तेस्ते गरी D कि देखी C सम्मा पनी कती सेंटीमेटर छात 15 सेंटीमेटर छा 15 सेंटीमेटर छा येश्टरे सम्मधी बाहुत्री भुजका शिर्षकोड को अर्धाक ले आधार मा कती डिग्री कोड बनाओने रही छाता? 90 डिग्री कोड बनाओ छा एस लाइनाए शिर्षकोड को अर्धाक आधार मा लंबा उन्छा बने को बुझनवाय ने? तेस तहीं गरे यो अर्धक ले चाएं आधार भुजालाई के गर्षा? समधी बाजन गर्षा. जसको अर्षा चाएं यो पूरा जती लामो चाएं तेसको दुई बराबर भागमा बी बाजन कर्षा बनेर बनेको. यो पूरा बीसी कती रहे चाता? तीस रहे अब या बीडी सम्मा पंद्रा डीसी सम्मा पंद्रा सेंटिमीटर बायो. यो पंद्रा सेंटिमीटर यो पंद्रा सेंटिमीटर बायो. ये चाएं के बनेको होता? समधी बाजन गर्षा बनेर बनेको. अब हामी यही समधी बाजन को गूर लाए, समधी बागो त्रिभुज को एही गूर लाए चाहें, अब हामी अरको तरीका बाट ये रहो है तो, या एरनुस्त, अब तपाई हरूले, दुई ओटा फरक फरक नापका समधी बाहुत्री भूज, अब समधी बाहुत्री भूज, एही रही शमधी बाहुत्री भूज, भने रहे वंदा हीरी चाहें, या इनुस्त, पहला येउटा आधार भूजा लीने आधार भुजा BC ली सके पाछी अब आमिलाए समधी बाहुत्री भुजको ता दुई वटा भुजाहरू बराबर होना परेओ अब दुई वटा भुजाहरू बराबर होना चाहिं एउटा कमपास को चाप लिने जती लिनू बाये पनी उन चाहिं अनि तेस पाछी यो कमपास को चाप लेजाई एक तुप पलाई बिन्दू B मा एसरी गाड़ेर एक चोटी माथी अनि तेस पाछी बिन्दू C मा गाड़ेर औरको चोटी एसरी हामिले चाप हरोलाई काटनू परेओ अनि यो चाप काटी एको ठाउको नाम चे के लेखनू परेओ ता? A लेखनू परेओ अनि तेस पाछी अब हामिले यो बिन्दू A बाट B अनि तेस तेगरी B बाट A बाट औरको C तीर एसरी लाइन ताननू परेओ अब एसरी समधी बाऊ ट्री भूज चाए हामिले बनाउनू परेओ उँचा, इसतो चित्रा चाए इसतो ट्री भूज अरुच अधने, दू यो टा हामिले बनाउनू ता संसांग है तेस ते गरी और को अली कथी ठूलो नाप को बनाऊने सेम प्रोसेस गरे ना अनि तेस पची फिर क्ये गरने ता बन्दाखेरी ने यहां बाट हाम्रोगे चाता बंदाखेरी, सम्मदी बाहु, त्रीवुज को सीछ पकोड को की खितनु पढ़ने चा? अरधा खितनु पढ़ने चा नी ता, ओ तेसको लागी चाई, के गटे ता बंदाखेरी, कमपास को टुपपलाई, यहां गाडेर यहां बाट यहां बाट अनि तेश पसी फेरी एसला एक चोटी एसरी तला और को पटक एसरी फेरी गरने एसरी गरी सके पच्छी यो दुईटा यहीरी यो काट्टे यको ठाउँ देखी यहां सम्म एसरी लाइन खिसले यो धरको जहां बेटिन छब बी सी बिंदु मा यो बिंदु को नाम जे के दिन दी दिने तपाई हरुले एसरी दुई ओटा चित्र बनावनुस्त अनि तेस पछे अब हामरो काम बनेको योकोंड रो योकोंड कती-कती दिगरी उन्छा बनेरा हामी नापे रहेर निया एथ लहेर नुस्त तपाई हरुले एसरी चित्र दुई ओटा बनावनुस्त ए चित्र अनि दुई ओटा चित्र बनाये सके पचे चित्र कर चित्र ख गरे राद दुई ओटा नाम देखनोज अब हामिले दुई ओटा समधी बाहोत्रे भुज का चित्र हरु बनायों अब अर्धक पनी खेची सक्यों तालीकामा तालिका मा यो चित्र बाट चाई समधी बाहुत्री बुचको सिर्ष कोंड बाट आधार मा खीचे को जुन अर्धक छ एसले बनाएको कोंड एंगल ADB रो एंगल ADC को नाप नापे रहे रहाँ आई ता कती चाहे रहनुसता यहां बाट ADB यह दाखेरी यहां B बाट 10, 20, 30, 40, 70, 80, 90 बायो तिस्तेही गरी आंगल ADC मा एता C को 0 बोड गंदा खेरी कती हुन छ गरनुसता इसले गंदाई गंदाई जाद खेरी यो बनी 90 बायो अब हामी के लेखना सक्षों ता ADB बराबर 90 डिक्री भायो ADC बराबर कती भायो ता 90 नाइ भायो तिस्तेही गरी अब आधार भुजा मा अर्धकले के गरद रहे छा हेरों है ता समधी वाजन गर्षा बनाचा बनी सके पची BD कती लामा रहे छा हेर नुसता BD, B देखी D सम्मा 2 सेंटीमीटर रहे छा तिस्तेही गरी D देखी C सम्मा कती रहे छे येर नुसता D देखी C सम्मा पनी 2 सेंटीमीटर ने रहे छा यो कुराला हामी ले तालिका मा एशरी भराऊ अब हामी के बनना सक्छों था ये नतीजा मा अब हामी बनना सक्छों की दुबई अगल A, D, B र A, D, C के छत 90 दिग्री सक्छों एसको अर्षा चाई A, D लंबा B, C भयो तिस्तेही गरी 2 ओटा खंडारू B, C भुजाको 2 ओटा खंडारू B, D र A, D, C के भयो ता बराबर भयो 2 सेंटीमीटर तिस्तेही गरी चित्र नंबर खंडा पने हामी नापेर हेरों आईता यहाँ एरनुस्ता A, D, B यहाँ 0 बड़ गंदाई जादा केरी यहा 90 दिग्री भयो तिस्तेही गरी A, D, C एता पट्टीको 0 बड़ गंदाई जादा हेर कती भयो 90 भयो अब हामी तालीकामा लेखना सक्षो 90 90 दिग्री भने लेखना सक्षो अब तिस्तेही गरी आधार भुजा B, C को यह दूइता B, D, C खंडा पने नापेर हेरों आईता कती रहेचा? 2.5 cm रहेचा तिस्तेही गरी DC पने नापेर हेरों कती रहेचा ता? 2.5 cm रहेचा एसला हामी तालीकामा भराऊं रा नतिजामा हामी ले चित्र नंबर कमा जे देख्यों तेही कुरान या पायको कारणले A, D, B, C लेखाऊं रा B, D, D, C भयो भने लेखाऊं यो परिश्यन बाटा हामी के निचोड मा पुगना सक्छां ता? बन्दाहेरी भाईवाईनी हरू? हेर नुस्ता समधी बाहुत्री भुज को सिर्षकोड को अर्धक आधार मा के उनर आईचा? लंबा उन्छा रा आधार भुजालाई समधी बाजन गर्षा भरे रा हामीले निच्कर सम्मा लिखना सक्छां अब यही समधी बाहुत्री भुज को गूर्ड लाई आधार मानेर एउटा समस्य सम्मा धान गर्वाई ता? चित्रमा दिएको जानकारी का आधार मा याक्सको मान पत्ता लगाउन होस बनेर यहां बनेको छा यही चित्रता पाले देखी सक हामीले जुन्चुके गणिते समस्य समधान गर्वाई करी सबै बन्दा पाला था दिएका कुराहरू लिखनू परने हुन छा यहां एरनुस्ता चित्रमा एबी बराबर एसी चा इसको अर्था त्रीभुज एबीसी कोस्त प्रकार को त्रीभुज भायो समधी बाहु त्री समधी बाहु त्रीभुज को सिर्षकोण को अर्धक आधार्मा लंबा भईकना आधार भुजाला के गर्षा समधी बाजन गर्षा एकुराचे अगे हामीले हेरे का थियों तसर्था हामी की बन्ना सक्षां ता बंदा केरी बीडी बराबर डीसी चा अर्था त्री सेंटिमे आधार्मा यार्या समधी बाहु त्रीभुज को गूड को आधार मा हामी गणिते समस्या समधान गर्णा सक्क्षां अब अरको एउटाक गूर को बारेमा हामी हेरा है ता यहा एड़नुस्ता समधी बाहुत्रीबुज का आधार को लंबहार दकले सिर्ष कोणलाई आधाक गर्छा भनी प्रयोगात्मक परिछेन बार्टा पुस्टी गर्नु होस मनेरा बनेको छा अब तपाय अरोले फेरी पनी दुई ओटा फरक फरक नाप का समधी बाहुत्रीबुज हरू A, B, C, किसनु होस्ता? A, S, R, E, किसनु भाये नियाई अब समधी बाहुत्रीबुज खिची सके पची हा मिले समधी बाहुत्रीबुज का आधार को की खितनु परियो? लंबार्द, किसनु परियो? अब सीदे लाइन तान्दे ने अथा? अहिना नियाई कुसरी गर्णे ता बन्दा खिरी? आधार भुजा बीसी मा आधा बन्दा बड़ी कमपास को साप लिये रह सलाही एक पटक इसरी काटने और को पटक ओपड़ 1 चुट्टी औन इसरी काटी शके पची के गर्ने ता? बन्दा खिरी, यह काटी एक ठावी बाट यो तला काट्टी को ढुठाउं भात, यो ताला काट्टी एको ठाउं भात, हtwo, यहा कि गरंने। यूटा मद्द्य बिंदु पता लगाउन्य। यह लाइन, अब यह डटोटोटोट गरे रा यह जोडने। यह लाइन-लाइन। किके भाल भुणता लमभाड-दा भनिय। B, A, D लाए चाहिए आधा गर्षकी गर्दैना भने रा तालीका मा नापेर भरम है ता यहाँ एर नुस्ता समधी बाहुत्री भुज A, B, C मा आधार भुजा B, C को लंबारदक A, D ले बनाएको दुई उटा कोड़ हरू एंगल B, A, D रा C, C, A, D चाहिए अब हामी प्रोट् को सहे ताले नापेर है राऊ एसरी नाप दाखेर है नुस्ता B, A, D कती डिगरी भयो? 40 डिगरी भयो तेस्ते गरी C, A, D पनी कती उनुपर्षा? 40 उनुपर्षा भयो की भयो ना गर्ण नुस्ता 0, 10, 20, 30, 40 है एसरी यो पनी 40 भयो पनी सी नतीजामा के लेखना सक्षा हू को तामी? यो दुई ओटाई कोंड हरो जाए के भयो ता? बराबर पयो वनेरा लेखना सक्षा हू तेस्ते गरी चित्र नंबर खामा पनी हामी नापेर है राऊ ए था यहाँ एर नुस्ता B, A, D कती डिगरी छा? 0, 10, 20, 30, 40 औनी यो 55 को बीच मा छा? यो कती भयो? 45 डिगरी अन्ते स्तेई गरी C, A, D पनी नापेर है राऊ यहाँ यहाँ एर नुस्ता? यहाँ C, A, D बन्दा पनी उन्छा अथवा D, A, C बन्दा पनी उन्छा यहाँ री हेर दाखेरी यो पनी 10, 20, 30, 40, 45 डिगरी भयो हामी ले नतिजा के पायो ता? दुई ओटाई कोंड हरो B, A, D C, A, D, K, B, A, D, B, A, D, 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 A डिग्री रो जेट डिग्री को मान पत्त लगाउन होस बने रा भने को छा अब हामी था दिएका कुराहरू पहला लिखनाल तरप जाउं एनुस्ता चित्रमा के के कुराहर था दिएको छा A B बराबर A C चा एसको अर्थ तरिभूच A B C समधिवाउ तरिभूच बायो A D लंब B C चा रा एंगल B A D चाहिं कती डिग्री चा पहिं 30 डिग्री चा अब हामी लाए A X डिग्री को मान पत्त लग्री को छा Y डिग्री को मान सोधेको छ रा Z डिग्री को मान सोधेको छ अगी भक्कर हा मिले चल्फाल गरेका दुई ओटा गुढ हरू कसको समधिवाउ तरि भूच को पहिलो कियो बन्नुस्ता समधी बाहुत्री भुजको सिर्षकोण को अर्धक ले अर्धक आधार मा के उन्छा लंबा उन्छा रा आधार भुजालाई समधी भाजन गर्ष अर को छे दोस्रोमा चामले के पड़े होता समधी बावत्री भुज को आधार को लंबार दकले सिर्षा कोणलाई के गर्षा बनेरा पड़े का थियों? आधा गर्षा बनेरा पड़े का थियों. तेशो भाई हामी ले CAD बराबर BAD, BAD लेखना पायो के पायो नहो था? पायो नहीं किना बने समधी बावत्री भुज माँ आधार को लंबार दकले सिर्षा कोणलाई? आधा गर्षा अधा बखरे हामी ले चलफल गरे का थियों? तेशो भाई हामी X डिग्री बराबर 25 डिग्री सजी ले संगा लेखना सक्षाओं. और कोच यहाँ एड़नुस्त त्री भुज A, B, D मैं यो तीन होटा त्री कोण अरू? 35 डिग्री, Y डिग्री रो यो D, A, D, B जोड़ दाखेरी कती उन्छा ता? X, A, C, D उन्छा कीना एश्ता उन्छा? आज मिलाई थावाएक है कुराओ? 3 बुज़को, 23 कोण अरू को योग्फल? कती डिग्री उन्छा ता? 18 डिग्री उन्छा, अब हेडनुस्ता A, B, D वनेको A, B, D वनेको Y डिग्री B, D, A B, D, A भनेको 90 डिग्री या 90 लेखेको 6 ना, तरह S को अर्था चाहिए 90 हो भनेरा हामिले भुज़न पर्षा अनि B, A, D चे कती शाता? B, A, D 30 डिग्री शा, S लाए हामिले सरल गरों, एश्तरी गर्दाखेरी Y को मान कती आएदा? हेदनुस्त, 55 डिग्री आयो, अब हामिले Z को मानता सजीले संगा बनना सक्छाओनी, तो यो Z र, Y त समधी बाहुत्री भुज़का आधार कोड़ारू हुन, आधार कोड़ारू बराबर हुन्चन, बनेरा हामिले थाबाएको कुराओ, समधी बाहुत्री भुज़का आधा कोड़ारू, ACD बराबर ABD हुन्च, त सर्था हामिले के लेखना सक्छाओं तो, Z डिग्री बराबर Y डिग्री, अनि Y डिग्री को मानियां कती छ, 15 डिग्री छ, एस प्रकारवाट हामिले यो चित्रमा थान बाहे का कोड़ारू, अर्थात X डिडी डिग्री र, Z डिग्री अब्व्यास बाट, मैंले चित्र यहां ले राखे कोछू, अब यहां हेरनुस्त, तला दिएको जानकारी को आधार्मा याक्सको मान पत्त लगाउन होस बनेरा मनेकोच, अब यो चित्र हेरनुस्त, अनि मैंले एसको सही उत्तर अरू को यहां बिकलपारू दिएकोछू, अनुमान लगाउनुस्त, की हुन्छ वला, हेरनुस्त, अब अता पाइले अनुमान लओनुस्त, यो अप्स्चन अरू मद्दे बटा कुन्चै राइट भाया, अंसर, ए, यो दुयोटा भुजारू बराबर छा, हामिलाए थाच, दुयोटा भुजा बराबर वाईको त्र बराबर वाईको त्रिवुज भनिन्च, रसमधिवा उत्रिवुज का आधार का कोड़ारू की हुन्चन, बराबर हुन्चन, तेसाई कारणले याक्स दिगरी बराबर कती उने बायाता, सत्तरी दिगरी उने बायो, तेस्तेई गरी, अरको चित्राई, एसमा एरनुसाए, यो चित्रामा, अब या स्लाइड मा पन एरना सकनोंच, तब आमरो पाठ्य पुष्टक बढ़ान एरना सकनोंच, यो चित्रामा एरनुस्त, यहां एरनुस्त, बी, सी, ए, ए, एंगल, बी, सी, ए, बराबर हामी 35 दिगरी लेखना सक्चन, कीना पाया चाता, स्याब बास, य बराबर 21 दिगरी पनी लेखना सक्चन, कीना लेखना पायाँ चाता, हामिला है थाच, समधी 22 तरीफुज, का अथबा कुनेई पनी 3 तरीफुज, का तीन ओटा कोण हरुको भितरी कोण हरुको योगफल कती दिगरी हुँच, एकसे, 80 दिगरी हुँच, अब एसला को समा से समा धान मा जाऊँ है तां गर नमबर को प्रस्न असर को या अप्चन अरु दिये को छ़ा ताप अले क्यालकूलेशन गर दे गरनुछ यह तापन पनी है नुछ तां यहां एर नुछ तां 3 भूज M & P चाई कस्त त्री भूज हो समकोडी समधी बाहू 3 भूज हो इसम समधी बाहु त्रीबुचका आधार कोण हरु कती दिग्री उन्छन बननुस्ता सब्बा समधी बाहु समधी बाहु त्रीबुचका आधार कोण हरु है यो एंगल M बराबर एंगल P बराबर कती दिग्री उन्छ पहितालिस दिग्री उन्छ अन्तिस्ते गरी हे नुस्ता येर યેરે પેરે હામી પેરીવીત આમી કે બંએ ને ભુછે તેસો વાયે एंगल M प्लास X डिग्री प्लास X डिग्री बराबर X से असी डिग्री लेखना सक्षाओं, तेसो भए हामिले यहां के लेखना सक्षाओं तर 2X बराबर X से असी डिग्री माइनस यो एंगल M पचार जाता, एंगल M को मान कती आचाता यहा, 45 डिग्री, यह सरी गर दाखेरी यो x e 8 बाट x e 45 डिग्री गटाओ दाखेरी कती उन्छ था? x e 35 डिग्री भयो. अब हमी के बन्न सक्षों था? x e 35 लाई यो 2 ले भाग गरदाखेरी यो कती उन्छ? 2 चका बार 2 साथ 14.5 डिग्री आये 70.5 डिग्री. x को मान कती आये था? 67.5 डिग्री भयो. अब भाई बन्न सक्षों भाई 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 नियारो, योर अंगल mqn र nqp कोस्तो कोड अरोन? स्याब बास यो सारल कोड उन? अरको अर्थामा यो आसन्न कोड पनी. सारल कोड डा आसन्न कोड को योगफल कती डिग्री उन्छ? सारल कोड को मान? 81 डिग्री उन्छ. आसन्न कोड अरोको सारल रेखामा बनेका आसन्न कोड अरोको योगफल कती डिग्री उन्छ? 81 डिग्री उन्स तेशोब आए हामीले केले बनना सक्षों होता बन्दारी, x degree प्लॉस एता पर टीको x degree है, औरको x degree, एंगल n qp बराबर कती degree होने भो? x80 degree होने भो, एंगल n qp बराबर x80 degree माइनस, यो x को मान कती भो होता? 67.5 degree सब्ट्राक गरनुसता, कती आउछा? अब बता ता पहले एंशर पत्ता लगाई सकनु भो हो, एंगल नुसता x12.5 degree भो हो, एह, अब अरको प्रस्टन मा जाऊँ एता, अब आमी प्रस्टन नम्बर 2 तरफ लागाऊं, प्रस्टन नम्बर 2 मा, त अला चित्रमा दियेको जानकारीको आधारमा x degree, y degree र जेट degree को मान पत्ता लगाऊंनों हो, बनेरा बनेको छा, अब आ हामीले, यो ता अगीना हामीले छालफा गरी सक्के का चाऊं, ला बननुसता x को मान कती उन्छा? यो 35 degree, अगीना हामीले छालफा गरे का चाऊं, कीना? कीना बने? यो दुइटा समधी बाऊ त्रीभूज, यो त्रीभूज मा समधी बाऊ त्रीभूज मा यो लंबा चा, लंबा ले सिर्शा कोडला के गर्षा? आधा गर्षा, ते कारणले यो दुइटा के भाये ता? बराबर उन्छा x को मान कती भाया? 25 डिग्री भायो, तेस्ते गरी, दोस्रों मा एनुस्ता, त्रीभूज, एडीबी मा, ये, y डिग्री प्लस, 90 डिग्री प्लस, 35 डिग्री बराबर, कती हुने भाये ता? xe 80 डिग्री उने भाँ, अब y डिग्री बराबर xe 80 माइनस xe कती हुन्छाता? 25 डिग्री, गटाओ दाहेरी कती हुन्छाता? 25 डिग्री, ये, y को मान 15 डिग्री भायो, तेस्ते गरी, थर्ड नमबर मा, z डिग्री बराबर y डिग्री, किना? समधी बावु 3 बूज का आधार कुण हरु बराबर उन्चन, तेसे कारनले, z बराबर पनी कती डिग्री भाये ता? 25 डिग्री भायो, अब हैरनूस्ता, यो खाण अंबर को सही उतर क्यो ओलाता? ये, हाँ बाट बिकल परुदी एकोशा, हैरनूस्ता? कती उन्छावला? अ PQR मा, आमी के लेखना सक्फ़ाँ था? PQR मा, PQ बराबर PR सा, बनीस है, यो समधी बाहुत्रीबुच बहें, समधी बाहुत्रीबुच का आधार कोन हरु के होंचन? बराबर होंचन, तेसो बहें, अर्टनुस था, आमी PQR बराबर कती डीखना सक्फ़ाँ था? पचपन न डिखी लेखना सक्छाँ, किना यो लेखना पाइन चाता? बंदाखेरी समधी बाहु त्रीभुज का आधार कोण हरू बराबर हुने भए कोले आधार कोण? हरू बराबर हुने भए कोले बनेरा हामिले ये शरी कारण लेखना सक्छाँ अब यह नुसता P, Q, R यो कती भाईयो? 25 डिगरी भाईयो. अब ते सोब ने दोस्रो नमबर मा हामी के गरना सक्षां ता बन दाखेरी त्री भूज P, Q, S मा यो कती डिगरी भाईयो? 90 डिगरी प्लास यो एंगल क्यो कती डिगरी भाईयो? 15 डिग्री 15 बयो यह बराबर XA 80 डिग्री हुन्छा किना हुन्छा त्री भुजका तीन ओटा कोडर को योकफल कती डिग्री हुन्छान था XA 80 डिग्री हुन्छान तेसे कारणले Y डिग्री बराबर XA 80 minus XA 45 डिग्री नब बेर पच्पना जोर्दा कती डिग्री गर्दा केरी अब यो कती हुने बाये था XA 45 बनी सके पचे यो अब 35 डिग्री हुने बायो Y को मान कती आये जा 35 डिग्री हुने बायो अब बननुस्त Y को मान 35 डिग्री बहाए बने X को मान कती डिग्री उन्छा अला था पक्कई बने तपे हले अनुमान लाई सकनु बायो आ मिले अगी भक्कर है समधी बाहो त्रिभूज का गुड हरु मद्दे मा समधी बाहो त्रिभूज का आधार को लंबार दकले शिर्ष कोणला के गर्षा बने का थियों आधा गर्षा बने का थियों या एरनुस्त Y त्रिभूज PQR मा यो भुजार यो भुजाई PQ भुजार PR भुजा बराबर शहाँ अब यो आधार भुजाची के भए ता के भए QR भायो S मा या लंबा छा लंबा भायर एसा यरी मात्या आको छा त्यों कारणी गर्दा खेरी यो दूइटा सिर्षा कोड अरुचे की उन्छन त आधा उन्छन बने X डिग्रिगो मान पनी कती उन्छा त 25 नहीं हुन्छा बने X को 100 उत्तर हुन्छा 25 एसरी भायवे नहरू पाठे पुस्तक मा भाये का थप अब्व्या सरू गर्णक लागी अनुरोद गर्दे आजलाई बीदा चाहांचु नमस्ति हुआ हुआ हुआ